दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। Daily करंट अफेयर क्विज में आज हम देखने वाले हैं 29 जुलाई की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। Daily करंट अफेयर क्विज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को कवर कराता हूं, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। अगर आप लोग इस वीडियो का नोटिफिकेशन रेगुलर लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। आज का हमारा रिवीजन क्वेश्चन है, पेरिस ओलंपिक 2024 में पहला गोल्ड मेडल किस देश ने जीता है? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर को, और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। हाल ही में चौथे बिम्स्टेक सुरक्षा प्रमुखों की बैठक कहाँ हुई है? पहले क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों श्रीलंका में, यानी कि B is the right answer. दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में थिंक टैंक GRIT की स्थापना की जाएगी? दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा गुजरात में, यानी कि बी सही आंसर रहेगा। तीसरा क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश ने त्वरित प्रभाव परियोजना और डिजिटल समाधान पर समझौता किया है? तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों लाओस, यानी कि A is the right answer. Question number four है, हाल ही में कहाँ मंडेला विरासत स्थलों को यूनेस्को विरासत का दर्जा मिला है? राइट आंसर रहेगा दोस्तों दक्षिण अफ्रीका में, यानी कि C is the right answer. Question number five है, हाल ही में कारगिल नायक कैप्टन हनीफ उद्दीन की प्रतिमा का अनावरण कहाँ किया गया है? सही आंसर रहेगा दोस्तों केरल में, यानी कि बी सही आंसर रहेगा। आप लोग किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हमारी मास्टर PDF ले सकते हैं। एक सौ सत्तर रुपये की PDF है, जिसके अंदर आपको सारे सब्जेक्ट मिलेंगे। पूरी लाइफ टाइम के लिए आप इस PDF को पढ़ सकते हैं। PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, वहाँ से आप PDF को परचेज कर सकते हैं। अगर आप पेमेंट बारकोड के थ्रू करना चाहते हैं तो इस नंबर पे मैसेज करके आप बारकोड भी ले सकते हैं। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए इस पेज का, ताकि नंबर नोट करने में आसानी रहे। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, हाल ही में वैश्विक ओपेरा प्रतियोगिता ओप, ओपेरेलिया कहाँ आयोजित की जाएगी?
छठे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों भारत में, यानी कि B is the right answer. सातवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस आईआईटी ने सुंदर पिचाई को डॉक्टर ऑफ Science की उपाधि से सम्मानित किया है? राइट आंसर रहेगा आईआईटी खड़गपुर ने, यानी कि C is the right answer. Question number eight है, हाल ही में फ्रांसिस दी ब्रिटो का निधन हुआ है, वे कौन थे? आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों ये लेखक थे, यानी कि B is the right answer. Question number nine है, हाल ही में किसने नीति आयोग की नौवीं शासी परिषद की बैठक की अध्यक्षता की है? नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों नरेंद्र मोदी जी ने, यानी कि C is the right answer. दसवां क्वेश्चन है, हाल ही में सांस्कृतिक संपत्तियों को लौटाने और संरक्षण के लिए भारत और किस देश के बीच द्विपक्षीय समझौता हुआ है? सेशन आपको अच्छा लगे तो लाइक भी करते रहिए। दसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा अमेरिका, यानी कि A is the right answer, Bharat और अमेरिका के बीच में। ग्यारहवा क्वेश्चन है, हाल ही में किसने एशियाई आपदा तैयारी केंद्र की अध्यक्षता संभाली है? दोस्तों ये सेशन आपको सुबह मॉर्निंग में साढ़े छः बजे only top study YouTube channel पर रेगुलर मिलता है। आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं इसे ज़रूर देख लिया करें। दस मिनट में बीस करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स हम कवर करते हैं इस वीडियो में, बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो होती है। ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों भारत, यानी कि C is the right answer. Question number बारह है, हाल ही में भारत की एकीकृत कृषि निर्यात सेवा कहाँ शुरू की जाएगी? बारहवें क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा मुंबई में, यानी कि D is the right answer. Question number thirteen है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने अग्निवीरों को दस प्रतिशत आरक्षण देने की घोषणा की है? क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर रहेगा राजस्थान, यानी कि C is the right answer. Question number fourteen है, हाल ही में किसे चोलामंडल इन्वेस्टमेंट एंड फाइनेंस का एमडी नियुक्त किया गया है?
राइट आंसर रहेगा दोस्तों रविंद्र कुमार जी को, यानी कि ए सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, हाल ही में चर्चा में रहा एप्सिलॉन ईडी एब का संबंध किससे है? फिफ्टीन क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों एक्सोप्लेनेट से, यानी कि C is the right answer. सोलवा क्वेश्चन है, हाल ही में भुगतान ऐप एम डी जी नेक्स्ट और ए आई संचालित वी एम आर को किसने लॉन्च किया? सही आंसर रहेगा बैंक ऑफ बड़ौदा ने, यानी कि B is the right answer. सत्रहवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश के राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित का इस्तीफा राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने स्वीकार कर लिया? सही आंसर रहेगा दोस्तों पंजाब चंडीगढ़, यानी कि A is the right answer. हाल ही में किसे पंजाब और नए राज्यपाल नए राज्यपाल और चंडीगढ़ के प्रशासक के रूप में चुना गया है? सही आंसर रहेगा दोस्तों गुलाब चंद कटारिया। अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा। उन्नीसवां क्वेश्चन है, हाल ही में 10 मीटर एयर पिस्टल में कांस्य ओलंपिक पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला निशानेबाज कौन बनी? सही आंसर रहेगा मनु भाकर, यानी कि B is the right answer. बीसवां क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व अंतरिक्ष पुरस्कार के लिए किसे चुना गया? सही आंसर रहेगा चंद्रयान थ्री मिशन, यानी कि D is the right answer. अब देखिए ये तो थे हमारे 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स। अब बात कर लेते हैं आज के होमवर्क के बारे में। आज का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन है, हाल ही में सिडबी के सी एम डी नए कौन बने? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे और इसका जो सही उत्तर रहेगा वो आपको कल की वीडियो में बताया जाएगा। आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, गुणसूत्र में होता है। इसके लिए पाँच सेकंड का समय मिलता है दोस्तों, फटाफट आंसर बताइए। दोस्तों सही आंसर रहेगा डीएनए और प्रोटीन होता है, यानी कि C is the right answer.
कल का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन था, ग्रेविन म्यूजियम पेरिस द्वारा कस्टमाइज गोल्ड कॉइन से सम्मानित होने वाले पहले बॉलीवुड अभिनेता कौन है? तो right answer is Shahrukh Khan, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। अब प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक Only Top Study App को नहीं डाउनलोड किया है तो इसको डाउनलोड कर लीजिए भाई। इस पर टेस्ट सीरीज़ अवेलेबल है और ये टेस्ट सीरीज़ बहुत ही कम प्राइस में है, ठीक है। तो आप इसको ले सकते हैं, डायरेक्टली जाके परचेज़ करिए और किसी भी एग्ज़ाम के लिए आप टेस्ट सीरीज़ लगा सकते हैं। मास्टर PDF अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं ली है, एक सौ सत्तर रुपये में आपको दोस्तों सारे सब्जेक्ट की मास्टर PDF मिल जाएगी। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है मास्टर PDF का, हमारे व्हाट्सअप नंबर पे इसका बारकोड भी मिल जाएगा, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो PDF लेने के लिए बहुत आसान सा तरीका है, बारकोड से पेमेंट करिए चाहे लिंक से, बस पेमेंट का स्क्रीनशॉट हमें इस व्हाट्सअप नंबर पे भेज देना। PDF अगर आपको व्हाट्सअप पे चाहिए। सेशन पसंद आए तो लाइक शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।